Hello dear students, welcome to JE classes Meerut. मैं दीपक शर्मा, बच्चों मैं आप लोग पढ़ा रहा हूं CONTROL SYSTEM। तो CONTROL SYSTEM बच्चों फर्स्ट जो यूनिट थी उसको हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और बच्चों आज हम लोग सेकेंड यूनिट देखेंगे जिसमें बच्चों बेसिकली डिफरेंट टाइप के स्टैंडर्ड सिग्नल के बारे में हमें देखना है। तो चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं बच्चों और देखते हैं सेकेंड यूनिट यानी कि CONTROL SYSTEM का। ये जो सब्जेक्ट है बच्चों ये आपका क्या चल रहा है, यूनिट जो है बच्चों वो आपकी सेकेंड है और जो सब्जेक्ट है बच्चों वो है CONTROL SYSTEM। तो इसमें बच्चों डिफरेंट टाइप के हमें जो फर्स्ट चैप्टर था बच्चों उसके अंतर्गत हम लोगों ने इंट्रोडक्शन ऑफ CONTROL SYSTEM देखा था, यानी उसमें बच्चों CONTROL SYSTEM क्या होता है, ओपन ओपन लूप सिस्टम क्या होता है, क्लोज लूप सिस्टम क्या होता है, उसके विथ एग्जांपल्स के साथ साथ बच्चों लीनियर नॉन लीनियर जैसे बच्चों सिस्टम के बारे में भी हम लोगों ने चर्चा किया था। तो बच्चों आज हम लोग बात करेंगे जो भी हमारे CONTROL SYSTEM में डिफरेंट टाइप के सिग्नल्स यूज किए जाते हैं उनके बारे में हम लोग बच्चों बात करने वाले हैं। तो हम लोग बात करेंगे इस चैप्टर में डिफरेंट टाइप के स्टैंडर्ड सिग्नल के बारे में। स्टैंडर्ड सिग्नल और सिग्नल की बात करें तो बच्चों आप लोग समझते होंगे सिंगल सिग्नल को हिंदी में संकेत बोला जाता है। आई बात समझ में? चलिए बच्चों हमें सिग्नल्स की आवश्यकता क्यों पड़ी और हमें बच्चों क्यों हमें ये डिफरेंट टाइप के सिग्नल्स पढ़ने पड़ते हैं। वैसे इतना बात जान लीजिए बच्चों, जो हमारे स्टैंडर्ड सिग्नल होते हैं जिसमें हम लोग पढ़ेंगे यूनिट स्टेप सिग्नल, देखिएगा unit step signal, unit step signal. उसके बाद सेकंड हम लोग पढ़ेंगे स्टेप सिग्नल, स्टेप सिग्नल। उसके बाद बच्चों हम लोग पढ़ेंगे unit ramp signal, unit unit ramp signal, unit ramp signal. Fourth number बच्चों हम लोग पढ़ेंगे रैंप सिग्नल, ठीक है। नेक्स्ट बच्चा फिफ्थ नंबर पे बच्चों हम लोग यहाँ पे देखेंगे पैराबोलिक सिग्नल, पैराबोलिक सिग्नल यानी पैराबोलिक सिग्नल देखेंगे। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इम्पल्स सिग्नल।
impulse signal etcetera. ये बच्चों हम इनके बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि यूनिट स्टेप सिग्नल क्या होते हैं, इनकी क्या कंडीशंस होती हैं, एक यूनिट स्टेप सिग्नल को हमें स्टेप सिग्नल में बदलने के लिए क्या करना होता है, या रैंप सिग्नल को यूनिट स्टेप सिग्नल में बदलने के लिए क्या करना पड़ता है। तो सारी चीजें बच्चों हम लोग बात करेंगे। ये सारे बच्चों हम लोग स्टैंडर्ड सिग्नल पढ़ें उससे पहले हमें जरूरत है क्यों हमें सिग्नल्स के लिए बच्चों ये अलग अलग क्यों इनको बांटा गया है, unit step signal, step signal, ये क्या चीज है। तो इसके लिए बच्चों थोड़ा सा यहाँ थ्योरी आप लोग पढ़ सकते हैं। देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि देखिए किसी भी सिस्टम की रिस्पॉन्स का अध्ययन, कोई भी हमारा सिस्टम हो, किसी भी सिस्टम की रिस्पॉन्स का अध्ययन, उसका विश्लेषण, ठीक है, जिसको बोलते हैं प्रेडिक्शन, करने हेतु इनपुट सिग्नल का ज्ञान आवश्यक है। ठीक है बच्चों, कह रहा है कि यदि कोई भी सिस्टम है, उस सिस्टम का अगर हमें रिस्पॉन्स का अध्ययन करना है, उसका विश्लेषण करना है, यानी उसका प्रेडिक्शन करना है, ठीक, करने के लिए इनपुट सिग्नल का बच्चों ज्ञात होना आवश्यक होता है। हमें सिग्नल्स के बारे में जानकारी होनी आवश्यक होती है। ठीक, यदि सिस्टम की इनपुट पता नहीं होगी, यदि सिस्टम की इनपुट आपको पता नहीं होगी, या सिस्टम का इनपुट को मैथमेटिकली, ठीक है, सिंपल एक्सप्रेशन के रूप में, मैथमेटिकली होता है सिंपल एक्सप्रेशन के रूप में द्वारा एक्सप्रेस करना संभव नहीं होगा तो उस सिस्टम की परफॉर्मेंस का पता लगाना संभव नहीं हो पाएगा। ध्यान देना, अगर कोई भी सिग्नल है, उस सिग्नल को आप क्या कर सकते हैं बच्चों, उस सिग्नल के इनपुट के बारे में जानकारी न हो, या फिर उस इनपुट सिग्नल के मैथमेटिकली सिंपल एक्सप्रेशन जो होता है उस सिग्नल का, उसके बारे में अगर आपको जानकारी न हो तो बच्चों उसको पता लगाना बहुत ही कठिन होगा, यानी एक्सप्रेस करना संभव नहीं होता है उस सिस्टम का। यहां देखिए लिखा हुआ है एक्सप्रेस करना संभव नहीं होगा, उस सिस्टम का परफॉर्मेंस पता लगाना भी संभव नहीं हो पाएगा। अतः सिस्टम की परफॉर्मेंस को समझने हेतु जो भी हमारा कोई सिस्टम है, सिस्टम मैंने बताया था क्या होता है, सिस्टम एक ऐसा एलिमेंट्स का कनेक्शन होता है जिसमें हम इनपुट देते हैं तो बच्चों वो हमें आउटपुट प्रोवाइड कराता है। यानी कह सकते हैं बच्चों इनपुट एक ऐसा सॉरी सिस्टम एक ऐसा डिवाइस है जिसमें इनपुट देने पर प्रोसेसिंग के बाद हमें बच्चों क्या देता है, वो आउटपुट प्रदान कराता है। ठीक है, ये सारी चीजें बच्चों हम लोग देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बच्चों हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे टेस्ट सिग्नल का यूज किया जाता है। बेसिकली कह रहा है कि अतः सिस्टम का परफॉर्मेंस को समझने के लिए टेस्ट सिग्नल का बच्चों हम लोग यूज करेंगे। ठीक, टेस्ट सिग्नल का तात्पर्य उन सिग्नल से है, कह रहा टेस्ट सिग्नल का तात्पर्य उन सिग्नल से है जो कि हमें ज्ञात होते हैं तथा उनको हम सिस्टम के इनपुट पर अप्लाई करके आउटपुट रिस्पॉन्स को देखने व विश्लेषण करते हैं तथा इस प्रकार के CONTROL SYSTEM के बिहेवियर मतलब होता है बच्चों व्यवहार को समझते हैं। कॉमनली यूज्ड टेस्ट सिग्नल के उदाहरण इस प्रकार हैं। देखिए बच्चों आप लोग इसको टेस्ट सिग्नल बोलिए या स्टैंडर्ड सिग्नल बोलिए, बात देखिए। तो देखिए यहाँ पे है step signal, ramp signal, parabolic signal, impulse signal, sinusoidal signal. ये डिफरेंट टाइप के बच्चों आपके पास हैं सिग्नल्स। यानी कि बच्चों हम क्या कर सकते हैं कि अगर आपको किसी भी CONTROL SYSTEM में सिस्टम का इनपुट के बारे में जानकारी ना हो या फिर बच्चों उस सिस्टम के इनपुट जो सिग्नल दे रहे हैं आप उस पे उसका मैथमेटिकली एक्सप्रेशन आपको न पता हो तो उस सिग्नल को समझना बच्चों आसान नहीं होता है, उसको हम जल्दी से समझ नहीं पा सकते हैं। अगर हम उसको समझना चाहते हैं तो उसका हमें मैथमेटिकली जो एक्सप्रेशन होता है, जो उसका सिंपल यहाँ लिखा हुआ है देखिए सिंपल एक्सप्रेशन जो होता है, यानी मैथमेटिकली जो उसका अप्रोच होता है उसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। आई बात समझ में? तो ये अलग अलग टाइप के सिग्नल हैं, जैसे बच्चों बात कर सकते हैं, ये इनको बच्चों हम टेस्ट सिग्नल से भी बोल सकते हैं या स्टैंडर्ड सिग्नल भी बोला जाता है। तो टेस्ट सिग्नल अगर हम इनके थ्योरी के अनुसार देखें, जो टेस्ट सिग्नल है ये भी हमारे डिफरेंट टाइप के हो गए। पहला बच्चों हो गया हमारा स्टेप सिग्नल, क्या हो गया स्टेप सिग्नल। सेकेंड हो गया हमारा रैंप सिग्नल, सेकेंड हो गया बच्चों हमारा रैंप सिग्नल, ठीक है। थर्ड बच्चों यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग का है पैराबोलिक, जैसे कि वहां मैंने बताया था, थर्ड है। इसके बाद हम लोग बच्चों पढ़ेंगे पैराबोलिक सिग्नल, पैराबोलिक सिग्नल, और उसके बाद बच्चों हम लोग फोर्थ नंबर पे पढ़ेंगे इंपल्स सिग्नल, जैसा कि मैं अभी बता रहा था इंपल्स सिग्नल, ठीक। एंड लास्ट बच्चों हम लोग पढ़ेंगे पांचवें नंबर पर साइनुसॉइडल सिग्नल, साइनुसॉइडल सिग्नल। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, एक एक को समझते हैं। तो ये बच्चों थ्योरी आप लोग लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट स्टार बना दे रहे हैं थ्योरी, उसके बाद हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बच्चों स्टेप सिग्नल के बारे में। और बच्चों हमने बताया ये यूनिट नंबर सेकंड हम लोग की चल रही है, जिसमें हम लोग डिफरेंट टाइप के टेस्ट सिग्नल या फिर स्टैंडर्ड सिग्नल के बारे में बच्चों हम लोग पढ़ते हैं। बात समझ में आई? चलिए, तो अगर बच्चों हम लोग सबसे पहले बात कर रहे हैं स्टेप सिग्नल की, स्टेप सिग्नल क्या होते हैं देखिएगा।
तो स्टेप सिग्नल में बच्चों सबसे पहले आता है हमारा, इसमें दो आता है, एक तो आता है आपका स्टेप सिग्नल और दूसरा आता है बच्चों हमारा, एक तो आता है आपका स्टेप सिग्नल, दूसरा आता है, पहले हम देखते हैं यूनिट स्टेप सिग्नल, उसके बाद हम बात करेंगे स्टेप की। पहले देख रहे हैं बच्चों इसमें हम लोग यूनिट स्टेप सिग्नल, ऐसा बच्चों सिग्नल जिसका मैग्नीट्यूड एक होता है उसे हम लोग यूनिट स्टेप सिग्नल के नाम से जानते हैं। जैसे बच्चों यहाँ पे इस तरह से हम देख सकते हैं, देखिएगा यहाँ पे बच्चों देखो वन दिया है, यानी इस सिग्नल का जो मैग्नीट्यूड कितना है बच्चों एक है। तो और यहाँ पे बच्चों हम लोग ले रहे हैं टाइम को, ठीक। बेसिकली यहाँ पे बच्चों हम लोग फंक्शन लिख रहे हैं वाई एक्सिस पे यू ऑफ टी, ठीक है भाई, यू ऑफ टी। तो बच्चों यहाँ पे जो यू ऑफ टी है वो बच्चों प्रदर्शित कर रहा है वाई एक्सिस पे, वास्तव में जो फंक्शन को प्रदर्शित कर रहा है। तो जब बच्चों ध्यान देना, हम लोग बात करेंगे स्टैंडर्ड सिग्नल में, जो कि पहला बच्चों क्या है हमारा यूनिट स्टेप सिग्नल। तो यदि बच्चों देखिएगा यू ऑफ टी का मान, यू ऑफ टी का मान बच्चों वन कब होगा, ध्यान देना, जो इसका मैग्नीट्यूड वन कब होगा, जब बच्चों व्हेन आपका जो बच्चों ध्यान देना कि जो वैल्यू है, किस वैल्यू की बच्चों हम लोग बात कर रहे हैं, टाइम की, जो टी है वो क्या होना चाहिए, जीरो से या तो बड़ा हो या तो जीरो के लगभग बराबर। यानी बच्चों ये रिलेशन अगर बनता है तो हमारा क्या मिलेगा, वन मिलता है। यानी जीरो पर अगर बच्चों बात करो जीरो से कम, अगर जीरो से आप कम पे आते हैं तो आपको वन नहीं, ये यूनिट स्टेप सिग्नल नहीं होता है। बात समझ में आई? I function of U of T की बात करते हैं बच्चों, इसका मान जीरो कब होगा, ठीक है, तो जब बच्चों ध्यान देना टी ऑफ जीरो से क्या हो बच्चों, स्मॉल हो। तो ये बताता है कि बच्चों हमारा क्या होता है, यूनिट स्टेप सिग्नल होता है। देखिए यू ऑफ टी का मान वन है, यानी यहाँ पे देख सकते हैं यू ऑफ टी का मान कितना है बच्चों यहाँ पे वन। तो वन का मतलब होता है बच्चों बेसिकली यूनिटी। तो ये इस प्रकार के जो हमारे बच्चों क्या होते हैं फंक्शंस होते हैं, इसको हम सिग्नल्स होते हैं बच्चों, उसको बोलते हैं हम लोग यूनिट स्टेप सिग्नल। तो ये बात लिख सकते हैं, एक ऐसा सिग्नल, एक ऐसा सिग्नल, एक ऐसा सिग्नल जिसका, एक ऐसा सिग्नल जिसका मैग्नीट्यूड, जिसका मैग्नीट्यूड एक होगा उसे Unit step unit step signal कहते हैं। ठीक है भाई, देखो यूनिट स्टेप सिग्नल की कहानी यह है कि अगर ये रिलेशन मिलता है तो बच्चों टी का वैल्यू हमारा कितना मिलेगा, यहाँ पे function of u, u of t बच्चों कितना होगा हमारा वन होगा। ठीक है, यू ऑफ टी कितना होगा वन। और बच्चों जब हमारा टी क्या हो लेस देन जीरो हो तो उस, उस कंडीशन में बच्चों हमारा क्या आ जाएगा, यू ऑफ टी आपका क्या आता है बच्चों जीरो आता है। तो इस रिलेशन को आप लोग यहाँ पे समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये दोनों रिलेशन आपको बच्चों आने चाहिए। तो किताबों में बच्चों इस तरह से लिखा होगा तो आप घबराइएगा मत, इसी चीज को वो इस तरह से लिख दिया जा सकता है। और एग्जाम में बच्चों इसी तरह से आपको डायग्राम बना है और जितना मैं बता रहा हूं उतना ही लिखना है, ज्यादा कुछ दोहा चौपाई नहीं लिखनी है, पूरे नंबर मिलते हैं। ठीक है, ये तो बात चल रहे थे यूनिट स्टेप सिग्नल की। तो बच्चों स्टेप सिग्नल क्या होते हैं, अब ये तो बच्चों हमारी यूनिट स्टेप था, हम बात करते हैं स्टेप किसको बोलेंगे तब, स्टेप सिग्नल। अगर यूनिट स्टेप सिग्नल उसको बोले थे तो स्टेप सिग्नल किसको बोलेंगे। तो देखिए अगर बच्चों मैग्नीट्यूड एक न होकर कुछ और हो, दो हो सकता है, चार, जरूरी थोड़ी है कि भाई जो हमारा कोई भी सिग्नल उसका मैग्नीट्यूड हमेशा एक हो। जरूरी तो ऐसा नहीं है ना कि कोई भी सिग्नल का मैग्नीट्यूड सदैव एक ही हो, एक से ज्यादा भी हो सकता है बच्चों। तो मान लीजिए कि हमारा अगर यही सिग्नल है, ठीक, अगर सिग्नल का मैग्नीट्यूड बच्चों हमने कहा कि मान लीजिए ए है, इसका मैग्नीट्यूड क्या है बच्चों ए है, मतलब कि यूनिटी ए नहीं लिया, तो यू ऑफ टी जो होगा, यू ऑफ टी जो होगा बच्चों ध्यान देना यहाँ पे यू ऑफ टी जो होगा बच्चों वो this equal to one हो, ए होगा। It's clear. तो बच्चों ध्यान देना कि ऐसे यहाँ पे तो बच्चों आपका टी ही रहेगा, तो ऐसा फंक्शन ध्यान देना बच्चों जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो रहा है हमारा एक नहीं है, एक से ज्यादा कोई भी कांस्टेंट, ये क्या है यहाँ पे एक कांस्टेंट नंबर है, तो यहाँ पे ये लिख सकते हैं बच्चों कि u of t this equal to a. ये कब होगा बच्चों, इसके लिए कंडीशन कौन सी फॉलो करती है हमारी, कौन सी फॉलो करती है बच्चों, यानी जब टी का मान जे कंसीडर कर रहा हो उस कंडीशन में बच्चों हमारा कहते हैं कि फंक्शन ऑफ ये क्या होगा, स्टेप सिग्नल होगा। और बच्चों ध्यान देना दूसरा जीरो कब होगा, ये जीरो होगा तब जब टी हमारा होगा लेस देन जीरो। तो इस कंडीशन को हम लोग देख सकते हैं, तो इसे बोलते हैं बच्चों हम लोग क्या, स्टेप सिग्नल। क्या बोलेंगे बच्चों, बेसिकली इसे बोलते हैं हम लोग step signal. Unit step signal तब बोलेंगे जब इसका मैग्नीट्यूड क्या हो बच्चा, एक हो। जब इसका मैग्नीट्यूड एक होगा तो उसे बोलेंगे हम लोग बच्चों यूनिट, यूनिट स्टेप सिग्नल। लेकिन जब इसका मैग्नीट्यूड एक से ज्यादा कुछ भी हो सकता है, एक कोई भी कांस्टेंट नंबर, ये यहाँ पे क्या है बच्चों मान सकते हैं के ए क्या है, ये एक हमारा क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट का मतलब दो तीन चार पांच कुछ भी हो सकता है, दो तीन चार पांच कुछ भी हो सकता है। बात समझ में आई? तो ये कंडीशंस हम लोग देख सकते हैं। तो इस प्रकार के सिग्नल को क्या बोलेंगे हम लोग बच्चों, स्टेप सिग्नल बोलते हैं। और यूनिट स्टेप सिग्नल किसको बोल रहे थे, जिसका बच्चों मैग्नीट्यूड क्या हो रहा था हमारा, बेसिकली एक हो रहा था। तो ऐसे सिग्नल को बच्चों हम लोग क्या बोल रहे थे, यूनिट स्टेप सिग्नल। बात समझ में आ गया? तो स्टेप सिग्नल वह होता है जिसका मान, ध्यान सुना, स्टेप सिग्नल वह होता है जिसका मान शून्य टाइम से एक स्तर से दूसरे स्तर तक पहुंच जाता है। मैथमेटिकली एक unit step signal u of t बराबर जीरो तब होगा जब t का मान लेस देन जीरो होगा। यही बात मैंने लिखवाया है। और जबकि बच्चों ध्यान देना, u of t का मान बच्चों एक से बच्चों ध्यान देना क्या हो सकता है, एक हो, तब होगा बच्चों जब t का मान बच्चों क्या हो, जीरो या जीरो से ग्रेटर हो, यानी कि बड़ा हो। इस तरह समझ सकते हैं बच्चों, t शून्य से कम होने पर यूनिट स्टेप सिग्नल का मान शून्य होता है। यह भी मैंने बात बताया था, समझ में आ गया? देखिए मैंने ये लिखवाया था आपको, यहां भी देख सकते हैं कि अगर t का मान शून्य से कम हो रहा है तो हमारा यूनिट स्टेप सिग्नल का मान शून्य होता था। थ्योरी में, हिंदी में यहां लिख भी सकते हो बच्चों इसको समझने के लिए कि अगर बच्चों यहां पे लिख सकते हैं हम लोग, यदि यदि t का मान यदि t का मान शून्य से कम आता है तो यह ठीक है, t का मान यदि शून्य से कम आता है देखिएगा, तो उस सिग्नल का मान बच्चों ध्यान देना, अगर t का मान क्या हो जाए, शून्य से बच्चों बेसिकली कम हो जाए, ठीक, होने पर बच्चों यूनिट स्टेप सिग्नल का मान हमारा क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। तो या फिर लिखेंगे यदि t का मान शून्य से कम होने पर, शून्य से कम होने पर यूनिट स्टेप सिग्नल का मान, यूनिट स्टेप सिग्नल का मान ठीक शून्य होता है। तो ये थ्योरी बच्चों आप बना लिख सकते हैं, जो भी बातें समझा रहा हूं, और लिखेंगे t का मान जीरो या जीरो से बड़ा होने पर हमारा यूनिट जो सिग्नल स्टेप सिग्नल होता है उसका मान कितना आता है बच्चों, यहाँ देखिए एक आता है। ठीक, एक ऐसा सिग्नल जिसका मैग्नीट्यूड बच्चों एक आ रहा है उसको बोलेंगे यूनिट स्टेप सिग्नल। आई बात समझ में? और ये बच्चों आप लोग वहां पे डायग्राम बना लेंगे। ठीक, यहां भी बच्चों लिख सकते हैं, देखिए जब t का मान शून्य से छोटा आएगा तो उसे बच्चों हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा स्टेप सिग्नल होता है, स्टेप सिग्नल का मान भी बच्चों हमारा क्या होता है, शून्य आता है। जैसे बच्चों आपने यहां लिखा कि यूनिट स्टेप सिग्नल का मान शून्य आता है। आप यहाँ भी इस तरह से लिख सकते हैं कि यदि यदि ठीक है, यदि यहाँ पे बच्चों क्या लिखना है हमें, u of t का मान, यदि u of t न लिख के बल्कि लिखोगे यदि t का मान, यदि t का मान शून्य से कम आता है, यदि t का मान शून्य से बच्चों कम आता है, देखो ये शून्य से कम होता है, जिधर मुंह फटा होता है बच्चों उसको बड़ा मानते हैं, तो जीरो से t हमारा छोटा है, यदि t का मान शून्य से कम आता है, ठीक हो, या t हो जाए तो ठीक है, स्टेप सिग्नल, स्टेप सिग्नल का मान शून्य होता है। लेकिन यदि t का मान, यदि t का मान ब्रैकेट में से लिख लो t greater than equal to zero, ठीक इस तरह से मान हो तो ठीक स्टेप सिग्नल का मान, स्टेप सिग्नल का मान a आता है। A मतलब कोई भी कांस्टेंट नंबर आता है। यानी बच्चों ध्यान देना कि अगर मैं यहाँ पे बात करूं आप लोग को समझाने के लिए कि अगर मैं यहाँ पे पांच लिख दूं तो बच्चों यहाँ पे भी हमारा क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा, मतलब जीरो से वैल्यू जो पांच है वो ज्यादा है। तो ये सारी चीजें आप लोग बच्चों देख सकते हैं। तो यूनिट सिग्नल क्या होता है बच्चों, जिसका मैग्नीट्यूड एक होता है बच्चों उसे हम यूनिट स्टेप सिग्नल कहते हैं। और यूनिट स्टेप सिग्नल के लिए जब टाइम का मान बच्चों जीरो से कम होगा तो उस कंडीशन में जो हमारा फंक्शन ऑफ टी आएगा, यानी कह सकते हैं उस यूनिट सिग्नल जो होता है बच्चों यूनिट स्टेप सिग्नल का मान शून्य आता है। उसी तरह बच्चों स्टेप सिग्नल का मान भी शून्य होगा अगर टी का मान बच्चों जीरो से कम हो। तो यहाँ पे बच्चों टी माने रखती है, तो इस तरह से ध्यान देंगे। तो ये बच्चों नोट कर लीजिए आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं सेकेंड बच्चों हम लोग का कौन सा है, एक था हम लोग का स्टेप सिग्नल, दूसरा होता है बच्चों रैंप सिग्नल। अब रैंप सिग्नल में भी बच्चों दो आते हैं, एक यूनिट रैंप सिग्नल और एक बच्चों आता है रैंप सिग्नल। तो पहले बात करते हैं हम लोग यूनिट रैंप सिग्नल। क्या करते हैं बच्चों हम लोग, unit, unit ramp signal, unit ramp signal. देखो यूनिट रैंप सिग्नल किसको बोलेंगे, ध्यान से समझना। देखो यूनिट रैंप सिग्नल की फोटो की बात करें तो बच्चों ये फोटो आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है।
इस तरह से। तो यूनिट रैंप सिग्नल ये हमारा t है एक्स एक्सिस पे, यहाँ u of t बच्चों जो कि y axis पे हम लोग लिया है। बात समझ में आई? चलिए, और ये हम लोग का बच्चों यहाँ पे शून्य से बच्चों ओरिजिन से एक स्ट्रेट लाइन हम लोगों ने एक सीधी लाइन को ड्रॉ कर दिया है, ठीक। यानी यूनिट रैंप सिग्नल क्या होता है, जो कि ओरिजिन से एक स्ट्रेट लाइन होती है, जिसको बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे, बेसिकली यूनिट रैंप सिग्नल कहते हैं। यानी यूनिट रैंप सिग्नल कब बोलेंगे, जब u of t का मान कितना हो जाए बच्चों, यहाँ पे वन हो जाए। बेसिकली ध्यान देना वन हो जाए। वन का मतलब बच्चों अभी भी नहीं समझ में आ रहा होगा आप लोग को, देखिएगा वन का कहने का मतलब यह है बच्चों कि अगर एक ऐसा सिग्नल जिसका स्लोप यानी जिसका ढाल बच्चों क्या हो जाए, एक हो जाए, ऐसे सिग्नल को देखिए वहां पे हम बात कर रहे थे मैग्नीट्यूड की, लेकिन यहाँ पे बच्चों क्या कर रहे हैं हम लोग, स्लोप की। तो बच्चों ध्यान देना कि अगर उसका स्लोप क्या हो जाए बेसिकली बच्चों एक हो जाए तो उसे हम लोग बोलेंगे यूनिट स्टेप सिग्नल। तो ये बातें बहुत ध्यान से आप लोग को बच्चों समझनी है। जैसे मान लीजिए अगर हम बात कर रहे हैं ये फंक्शन ऑफ टी है, तो मैं यहाँ पे फंक्शन ऑफ टी को इस तरह से लिख सकता हूँ, इंटू मान लीजिए टी लिख सकता हूँ। बात समझ में आई? चलिए, तो बेसिकली अगर मैं कहूँ बच्चों u of t, u of t this equal to one कब होगा, व्हेन जब बच्चों t क्या होगा बच्चों, ग्रेटर होगा जीरो से एंड इक्वल होगा। बात समझ में आई? बट बच्चों यहाँ पे जीरो कब होगा, when t less than zero, यानी जीरो से जब t का मान शून्य होगा तो बच्चों उस कंडीशन में हमारा यानी यूनिट जो रैंप सिग्नल होता है उसका भी मान शून्य आता है। आई बात समझ में? तो ये बातें आप लोग बहुत ध्यान से समझ सकते हैं। देखिएगा अगर बच्चों हम लोग स्लोप की बात करते हैं तो कैसे, आपको पता है कि अगर हम मैं इक्वेशन लिखूं तो इसका अगर तुलना इस एक सीधी लाइन का समीकरण, सीधी लाइन का मतलब सीधी रेखा का समीकरण, रेखा का जो समीकरण होता है बच्चों, रेखा मतलब स्ट्रेट लाइन ना, सीधा सीधी रेखा का समीकरण, ये रेखा का समीकरण अगर बच्चों देखोगे, समीकरण क्या होता है, y बराबर बच्चों होता है mx plus c, y बराबर होता है बच्चों mx plus c। चलो c कांस्टेंट को हटा देते हैं, यानी ये कह सकते हैं y प्रोपोर्शनल mx लिख सकते हैं हम लोग। देखिएगा अगर मैं बच्चों इसको लिखना चाहूं यहाँ पे, अगर मैं इसको फंक्शन को लिखना चाहूं, मैंने यहाँ पे इंटू टी लिखा है, ठीक है, वो दिखाने के लिए टाइम को, तो बेसिकली यहाँ पे बच्चों लिख सकते हैं हम लोग y प्रोपोर्शनल mx, या फिर बच्चों इसको u of t, y बच्चों क्या हमारा u of t, u of t है, m के जब में बच्चों वन है और x, x एक्सिस पे बच्चों हमारा क्या है, t है। ये देखिए t, y एक्सिस पे ut, वन क्या है बच्चों यहाँ पे देखिए, तो वन बेसिकली ये है हमारा यहाँ पे स्लोप। तो यहाँ पे यम क्या होता है बच्चों, इसको हम लोग स्लोप बोलते हैं, स्लोप या बच्चों इसको ढाल बोला जाता है। क्या बोला जाता है, ढाल या बच्चों प्रवणता बोलते हैं, ये स्लोप बोला जाता है। तो m एक स्लोप होता है, तो m के जगह पर बच्चों यहाँ पे वन लिखा है। यदि m बराबर क्या होता है बच्चों, स्लोप होता है। और मैंने बताया कि भाई अगर स्लोप का मान, अगर स्लोप का मान बच्चों वन आ जाता है, यदि अगर स्लोप का मान बच्चों वन आ जाता है तो इसको क्या बोलेंगे, यूनिट रैंप सिग्नल बोलते हैं। ठीक, एक ऐसा सिग्नल, एक ऐसा सिग्नल, एक ऐसा सिग्नल, ठीक है, जिसके, जिसका, एक ऐसा सिग्नल जिसका स्लोप वन आता है उसे, ठीक है, यूनिट रैंप सिग्नल कहते हैं। Unit, unit ramp signal, unit ramp signal कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों ये बातें ध्यान रखना है कि अगर हमारा कोई भी सिग्नल है, जैसे मान लीजिए हमने कहा कि यहाँ पे हम लोगों ने लिया t, यानी बच्चों अगर देखिएगा यहाँ पे फंक्शन यू ऑफ टी है, हमने वन रखा, तो इसका अगर हम लोग बच्चों अगर एक स्ट्रेट लाइन जो कि ओरिजिन से स्टार्ट हो रही है उसका समीकरण आपको पता ही है कि y बराबर एम एक्स प्लस सी होता है। अगर इसके अनुसार देखा जाए बच्चों तो एक हमारा जो m होता है जिसको हम स्लोप या प्रवणता या बच्चों ढाल से हम लोग इसको प्रदर्शित करते हैं। बेसिकली अगर हम लोग देख रहे हैं इसका स्लोप वन आया तो जिस सिग्नल का बच्चों स्लोप वन आता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, यूनिट स्टेप सिग्नल के नाम से बच्चों बेसिकली जानेंगे हम लोग। ठीक, चलिए नेक्स्ट बच्चों हम लोग यहाँ बात करते हैं, देखिएगा दूसरा आता है कि सॉरी यूनिट रैंप सिग्नल है बच्चों। ये रैंप सिग्नल क्या होता है, देखिए हम लोग बात करते हैं रैंप सिग्नल की। रैंप सिग्नल देखो बच्चों, अगर रैंप सिग्नल की बात आती है तो आप लोग एक चीज जान लो कि अगर कोई भी बच्चों हम लोग देखते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई भी सिग्नल है, ठीक, तो सभी सिग्नल का जो स्लोप है, मान लीजिए कि अगर कोई भी रैंप सिग्नल है तो सभी रैंप सिग्नल हमारे यूनिट रैंप तो नहीं हो सकते हैं। मींस कहने का मतलब यह है बच्चों, सबका जो स्लोप है, हमने जो बच्चों यहाँ पे स्लोप लिखा है, सबका स्लोप तो बच्चों वन नहीं हो सकता ना। सबका जो स्लोप यानी एम जो होता है बच्चों उसका मान वन तो नहीं हो सकता ना। कुछ तो ऐसे होंगे जिनका स्लोप एक से ज्यादा हो सकता है और कोई भी कांस्टेंट नंबर हो सकता है। तो बच्चों देखिएगा जिसका slope not equal to one होता है, ठीक, एक से ज्यादा कुछ भी हो सकता है बच्चों, कोई भी कांस्टेंट नंबर होता है, उसे बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे, बेसिकली एक रैंप सिग्नल बोलते हैं। तो देखते हैं बच्चों हम लोग रैंप सिग्नल को अगर हम लोग इसको ड्रॉ करना चाहें, यहाँ पे इस सिग्नल को इस तरह से बच्चों आप लोग ड्रॉ कर सकते हैं बेसिकली।
इस तरह से बच्चों हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। ये भी ओरिजिन से ही बच्चों स्टार्ट होगी, स्ट्रेट लाइन होगी, ओरिजिन से स्टार्ट हमारी स्ट्रेट लाइन होती है बेसिकली। और यहाँ पे बच्चों हमने रखा है टी को, यहाँ पे वाई एक्सिस पे हमारा है यू ऑफ टी, ठीक। दिस इक्वल टू बच्चों हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे ए डॉट टी। बात समझ में आई? चलिए, तो बेसिकली यहाँ पे बच्चों जो स्लोप ले रखे हैं हम लोग, अगर यहाँ पे बच्चों स्लोप ले रखे हैं हम लोग, स्लोप की अगर बच्चों बात करते हैं बेसिकली, तो हम लोग स्लोप लिए हैं वन नहीं लिए बल्कि ए लिए हैं, यानी कि जो स्लोप यानी एम जो है बच्चों basically not equal to one हम लोग लिए हैं, ठीक। तो इस कंडीशन में बच्चों जो हमारा रैंप सिग्नल होता है इसकी कंडीशन क्या होती है बच्चों, यू ऑफ टी जो होगा बच्चों दिस इक्वल टू वन कब आएगा बच्चों, ध्यान देना, जब टी क्या होगा बच्चों ग्रेटर या इक्वल होगा जीरो के, एंड बच्चों जीरो कब होगा जब बच्चों ध्यान देना टी लेस देन जीरो होगा। तो ये कंडीशंस बच्चों आपको हर एक सिग्नल्स में लिखते हुए चलना है, कोई भी आप सिग्नल अगर पढ़ रहे हैं तो इसको अच्छे से ड्रॉ करते हुए चलना है, ठीक। तो जो कोई भी सिग्नल होगा, अगर ऐसा सिग्नल जिसका बच्चों स्लोप वन आता है उसे हम यूनिट रैंप सिग्नल बोलेंगे। अगर लेकिन बच्चों यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा वन नहीं आ रहा है बल्कि स्लोप क्या आ रहा है, ए आ रहा है। अगर बच्चों यहाँ पे हम लोग एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन से देखें, y बराबर एम एक्स प्लस सी से, ठीक है, या फिर y प्रोपोर्शनल बच्चों हम लोग एम एक्स लिख सकते हैं, ठीक। चलिए कांस्टेंट को हटा के बस इतना ही लिख दीजिए, y बराबर एम एक्स लिख दीजिए, एम एक्स। यानी बच्चों अगर मैं इसका कंपेरिजन इससे कराऊं इस वाले इक्वेशन से, तो देखिए वहां लिखा है y के जगह u of t this equal to a into t. तो बेसिकली बच्चों आप देख सकते हैं कि m के जगह पे जो स्लोप है, m क्या होता है बच्चों, स्लोप या ढाल, इसके जगह बेसिकली यहाँ पे क्या है, a है। तो अगर इसका स्लोप देखा जाए, इस, इस जो बच्चों सिग्नल है, जिस भी सिग्नल का बच्चों स्लोप हमारा कोई कांस्टेंट नंबर आ रहा है, एक नहीं आ रहा है, ऐसे सिग्नल को बच्चों क्या बोलेंगे हम लोग, बच्चों बेसिकली बोलते हैं रैंप सिग्नल बोला जाता है। और यूनिट रैंप सिग्नल के लिए कंडीशन है कि जो भी हमारा बच्चों ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आएगा वो वन आएगा, यानी स्लोप क्या आना जाएगा बच्चों बेसिकली वन आता है। तो ऐसा सिग्नल जिसका बच्चों स्लोप हमारा वन आए, ऐसे सिग्नल्स को बच्चों हम लोग यूनिट स्टेप सिग्नल कहते हैं। लेकिन बच्चों ऐसे सिग्नल्स जिनका जो स्लोप होता है, जो ढाल होता है बच्चों, वो वन नहीं आता बच्चों, कुछ भी कांस्टेंट नंबर आ सकता है। मैंने कांस्टेंट नंबर ए से प्रदर्शित किया है। यहाँ पे क्या है बच्चों, तो बेसिकली आपको बताना है कि सर यहाँ पे ये है इसका स्लोप, यानी कि एम है, एम का मतलब होता है बच्चों यहाँ पे बेसिकली इसका स्लोप है। तो ये बातें आप लोग बहुत ध्यान से आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से बच्चों डायग्राम आपको बनाना है, ठीक है।
देखिए बच्चों, तो बेसिकली हम लोग को अगर मान लीजिए कि कोई रैंप सिग्नल है, उस रैंप सिग्नल को डिफरेंशिएशन कर देते हैं तो कौन सा सिग्नल प्राप्त होता है। तो देखिए किसी भी रैंप सिग्नल को अगर हम लोग डिफरेंशिएशन कर देते हैं बच्चों तो हमें स्टेप सिग्नल प्राप्त हो जाता है, और स्टेप सिग्नल का इंटीग्रेशन कर दो, उसका उल्टा कर दो तो हमको बच्चों रैंप सिग्नल मिल जाता है। तो ये सारी चीजें बच्चों हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज के क्लास में हम लोग बेसिक टॉपिक्स की बात किए, हमें क्यों सिग्नल्स की मैथमेटिकली, ये बच्चों जो भी हम अप्रोच दिखा रहे हैं इसे बोलते हैं मैथमेटिकली, ये मैथमेटिकल रूप बच्चों यानी लिख सकते हैं कि फॉर्म में लिख रहे हैं, मैथमेटिकल फॉर्म में बच्चों यहाँ पे इसको हम लोग नोट कर रहे हैं, ठीक। तो मैंने कहा था किसी भी सिग्नल जो इनपुट दिया जा रहा है किसी भी सिस्टम को, तो उसके बच्चों इनपुट के सिग्नल्स के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, साथ साथ उसके मैथमेटिकली बच्चों जो भी हमारे अप्रोच है उसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, तभी उस सिग्नल्स के बारे में हम उसके परफॉर्मेंस के बारे में उसके हम बच्चों हम जो भी विश्लेषण हम लोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्लास में बच्चों इसके बारे में और बात करेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।